जब हम गुरु के निर्देश में और पूर्णतः वो माता पिता जिनको पेरेंट्स कहते हैं स्वयं नहीं दे सकते, तो योग्य जगह से उनको ऐसी उचित दीक्षा, उचित व्यवहार सीखने का उनको अवसर दो। 100 साल का जीवन माना जाता था, जिसमें 4 आश्रम बनाए गए थे। 25 साल तक ब्रह्मचर्य का मतलब ब्रह्मचर्य आश्रम, जहाँ पर शिक्षा दीक्षा इत्यादि होती। 25 से 50 को गृहस्थ आश्रम माना जाता था, 50 से 75 को वानप्रस्थ आश्रम माना जाता, 75 से 100 को संन्यास आश्रम माना जाता। यहाँ तो जन्म हो गया, जन्म के बाद वही दुकान में बैठे बैठे संन्यास भी वहीं पर हो गया, वहीं से निकल गए कपड़ा मापते मापते। भाई वानप्रस्थ कब हुआ आपका? आपका संन्यास कब हुआ? गृहस्थ भी कब ठीक से हुआ आपका? 25 वर्ष तक। ब्रह्मचर्य कब हुआ आपका? 25 वर्ष तक। तो जब सब चीजों का लोप होने लगे, धर्म प्रतिकूल आचरण होने लगे, धर्म विरुद्ध आचरण होने लगे, संस्कृति विरुद्ध आचरण होने लगे, मनमौजीपना समाज में छा जाए, माता पिता भी मनमौजी, दादा दादी भी मनमौजी, उनका आने वाला खानदान भी मनमौजी, तो मनमौजियों के खानदान तो रावण के खानदान होते हैं, कंस के खानदान होते हैं, दुर्योधन के खानदान होते हैं, फिर तो वो खानदान धृतराष्ट्र के होते हैं। जैसे धृतराष्ट्र के खानदान में कोई नहीं बचा, 100 के 100 मारे गए, खत्म हो गए, एक भी कोई नहीं बचा, जल देने वाला नहीं बचा, कोई पिंड दान करने वाला गया में नहीं बचा। इतनी बड़ी राजसत्ता हस्तिनापुर की, इतने भाई कहां गए सब? उचित माता पिता न मिले, उचित गुरु का ज्ञान नहीं मिला, माता पिता ने गुरु के पास ठीक से नहीं भेजा, क्योंकि उस समय द्रोणाचार्य से तो शिक्षा थोड़ी बहुत दिलवा दी और द्रोणाचार्य ही धरा करके मिल गए। पर कृष्णम वंदे जगत गुरुम, जिस समय स्वयं साक्षात भगवान श्री हरि इस पृथ्वी पर मौजूद हों अवतार के रूप में, उस समय वही साक्षात गुरु हैं, विश्व गुरु हैं। तो उनकी शरण में नहीं दिया, उनको सिखाया नहीं बचपन में। धृतराष्ट्र ने दुर्योधन को सिखाया नहीं, गांधारी ने कि सुनो किसी की बात सुनना मत सुनना, पर श्री कृष्ण की बात जरूर सुनना, वो नहीं सिखाया उन्होंने। तो कैसा, अब वो नहीं सिखाया तो उसका परिणाम क्या हुआ? एक बालक नहीं बचा। तो अब ये बाल बाल घातनी किसको बोलेंगे? अब मैं आपसे एक प्रश्न करता हूं, श्रीमद् भागवत में पूतना को बोलते हैं बालघातिनी, जो छोटे छोटे बालकों की हत्या करती है। अब मैं जरा यही बात अगर धृतराष्ट्र के लिए न कह के और गांधारी के लिए कह दूं तो कैसा होगा बताओ? मैं एक प्रश्न करता हूं आप सबसे, जितने लोग श्रवण कर रहे हैं या करेंगे, ये मेरा प्रश्न है। पूतना अगर बालघातनी है, छोटे छोटे बच्चों को मार रही है सबको, तो अपने 100 बच्चों की हत्या भी तो ये बालघातिनी गांधारी कर रही हैं, अपनी ही मां होकर के। न एक उचित संदेश दिया, न एक उचित गुरु के पास शिक्षा लेने दिया, न श्री कृष्ण की पहचान कराई।
जननी कौन है, माता कौन है? तो रामचरितमानस में उर्मिला माता कहती हैं कि भैया रघुपति के भगत जिन्होंने अपने पुत्र को बना दिया वही मां कहलाने की अधिकारिणी है। उस अनुसार से, रामायण के अनुसार से, रामचरितमानस के अनुसार से, लक्ष्मण जी की मैया के अनुसार से, तो हम कदापि दुर्योधन की मैया, आंखों में पट्टी बांधने वाली गांधारी को मैं कभी भी मां नहीं कह सकता, क्योंकि रामायण खंडन कर रहा है इसका, लक्ष्मण की माता खंडन कर रही हैं इसका। भगवान राम भी जिनकी इतनी श्रेष्ठ अभ्यर्थना करते हैं, पूजन करते हैं मैया का, अपनी मैया का बात न ठुकराएं, लक्ष्मण की मैया का बात न ठुकराएं, तो कैकेयी माता की बात नहीं ठुकराते। राम तो ऐसे सज्जन हैं, राम तो ऐसे दयालु हैं, कृपालु हैं। तो उन आचरणों का पालन नहीं है हमारे जीवन में। हम तुच्छ लोभ स्वार्थ के कारण ये अपना है, ये पराया है, चाचा का है, ये मामा का है, ये काका का है, ये नानी का है, ये तुम्हारा है, ये इतनी प्रपंचन, इतना प्रपंच घोल देते हैं जीवन में कि वो सब अपने पराये में फंस जाते हैं।